गुड आफ्टरनून, नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका दोस्त अनुपम और आप सब देख रहे हैं आपका अपना प्यारा चैनल Knowledge House. और जैसा आप सब लोग जान रहे हैं कि ये टाइम है हमारे gk tricks की वीडियोस का, और कल आपने एक बेहतरीन ट्रिक देखी थी जिसमें आप सभी ने शेड्यूल्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को आराम से याद कर लिया होगा। मुझे नहीं लगता कि इसमें अब किसी को भी कोई समस्या रही होगी। अगर कोई दिक्कत है तो आप दोबारा से उस वीडियो को देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा उसे शेयर करिएगा। आज हम आपके लिए एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात लेकर के आए हैं। जैसे एक बात होती है दोस्तों, जब हम बात करते हैं राज्य विधानमंडल की, तो राज्य विधानमंडल में दो सदन होते हैं। चूंकि भारत में बाई कैमरल सिस्टम है, वहां ऊपर लोकसभा और राज्यसभा, लेकिन राज्यों में दो है। एक है यहां पर आप कह सकते हैं विधानसभा और दूसरा है Vidhan Parishad. इसके सदस्यों को कहा जाता है एमएलए और इसके सदस्यों को कहा जाता है दूसरे वाले के, इसको बोलते हैं Vidhan Parishad और इसके सदस्यों को बोलते हैं एमएलसी, यानी मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल। तो भारत के उनतीस राज्य एवं दो केंद्र शासित प्रदेशों में आपके विधानसभा है। उनतीस राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेशों में आपकी विधानसभा है। ठीक है, इस पर एक डिटेल्ड वीडियो जो होगा वो आपको क्लास के शेड्यूल में मिलेगा, लेकिन अभी यहां पर आप इसको देख सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें एमएलसीज की, तो केवल सात राज्यों में आपके Vidhan Parishad है। ठीक है, केवल सात राज्यों में Vidhan Parishad है। लेकिन अब मित्रों, अगर हमको इस चीज को याद करना होगा कि भाई कितने राज्यों में है, कौन-कौन से वो राज्य हैं जहां पर Vidhan Parishad है, तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारे दिमाग में आ जाएगी भाई केवल सात हैं। भारत में कुल उनतीस और सात छत्तीस राज्य हैं, यानी उनतीस वो कौन है जहां पे नहीं है। सबसे बड़ी बात तो ये जानना कि भाई ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि हर जगह हो। किसी भी राज्य की विधानसभा यह निर्धारित करती है कि वहां Vidhan Parishad होगी या नहीं। हाँ, इससे संबंधित कानून जो है वो विधान संसद के द्वारा पास किया जाता है। दूसरी बात, इसे समाप्त किया जा सकता है, लेकिन इसे बीच में तोड़ा नहीं जा सकता, या इसे कह सकते हैं जैसे भंग नहीं किया जा सकता, इसे समाप्त किया जा सकता है पूरी तरीके से। ठीक है, अब इस पर डिटेल्ड बातें हम करें हैं अपने वीडियोस में, उसको आप जरूर देखिएगा प्लेलिस्ट में जाकर के। और दूसरी बात, यहां पर हम आपको बताने वाले हैं कि उन सात राज्यों को हम कैसे याद रखेंगे। तो उसके लिए आपको एक सेंटेंस याद रखना है, जिसका सेंटेंस है आम का बीज उत्तर प्रदेश और तेलंगाना में है। आपको पता है कि उत्तर प्रदेश के लखनऊ में, खासकर हमारे शहर में जहां से हम लोग हैं, वहां पर आपको आम जो है, मलिहाबाद के आम बहुत फेमस हैं और आम यहां पर सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। तो जहां पर आम ज़्यादा होगा, ऑब्वियस सी बात है वहां पर आम खाने वाले ज़्यादा होंगे। तो आम खाने वाले ज़्यादा होंगे तो वहां पर गुठलियां भी ज़्यादा होंगी। तो मैंने सिर्फ एक बात लिखी है कि आम का बीज उत्तर प्रदेश और तेलंगाना में है। दो बातें आपको रखनी है, तेलंगाना में भी आम की अच्छी वेराइटीज पाई जाती हैं। ठीक है, तो दोनों चीजें आपको याद रखनी है, आम का बीज उत्तर प्रदेश और तेलंगाना में है। अब देखिए, आम में दो शब्द आ रहे हैं, दो शब्द कौन कौन से आ रहे हैं, एक तो आ आ रहा है, दूसरा मां आ रहा है।
पहला आ गया आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है इसकी राजधानी है अमरावती, इसकी कैपिटल है अमरावती, इसकी राजधानी है मित्रों अमरावती। और यहाँ की जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है इसमें नंबर ऑफ सीटों की जो संख्या है वो है 58, यानी अट्ठावन सीटें हैं यहाँ पर जो आपके राज्य विधान, आप कह सकते हैं कि आ, थोड़ा सा इसको कैमरे को ऊपर कर दो, थोड़ा सा, अच्छा जूम आउट करो, थोड़ा सा जूम इन मतलब आउट करो, बस बस बस, ठीक है। आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है? अमरावती, और यहां पर Vidhan Parishad की सीटें कितनी है? अट्ठावन। दूसरी बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश के बाद मां शब्द आता है, मां से आप क्या कर सकते हैं, आंध्र प्रदेश के बाद फिर आप कर सकते हैं महाराष्ट्र, ठीक है। महाराष्ट्र की अगर हम बात करें तो आपको पता है कि इसकी दो राजधानियों में माना जाता है, एक तो इसकी राजधानी है मुंबई जो कि समर सीजन में होती है, और इसकी राजधानी नागपुर जो है वो विंटर सीजन में होती है, लेकिन आपको नॉर्मली मुंबई को ही याद रखना है, ठीक है। इसमें जो है अठहत्तर सीटें हैं टोटल, इसकी राजधानी भी आपको बता दिया मैंने, और इसमें टोटल नंबर ऑफ सीट कितनी है एमएलसी की, तो अठहत्तर सीटें हैं। देखो भैया मैं Vidhan Parishad की सीटें बता रहा हूं, विधानसभा की नहीं। अगला है क से, तो क से आप कर्नाटक देख सकते हैं। कर्नाटक, कर्नाटक की अगर हम बात करें दोस्तों तो कर्नाटक में भी आपके Vidhan Parishad है और इसकी राजधानी है बेंगलोर। कर्नाटक की राजधानी है बेंगलोर, और यहां पर टोटल जो है वो 75 सीटें हैं, 75 सीटें हैं किसकी, आप कह सकते हैं Vidhan Parishad की, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम बात करें तो इसके बाद यानी कि बीज, यानी बीज में दो वर्ड आते हैं, एक बी आता है दूसरा जा आता है। यहां पर आपने देखा मा आ, और यहां पर आपने एक वर्ड देखा था क, ठीक है। का से हमने कर्नाटक निकाल लिया और बी से हमने निकाला बिहार। बिहार की राजधानी आप सभी को पता है कि बिहार की राजधानी पटना है, और ये आप कह सकते हैं तो बिहार में भी सीटों की संख्या जो है वो 75 है, ठीक है। बिहार में भी सीटों की संख्या जो है वो मित्रों कितनी है, वो 75 है। अब इसके बाद बात आती है ज, अगला है ज, ज से आप देख सकते हैं जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में भी राजधानियों की जब बात आती है तो एक तो इसकी राजधानी होती है श्रीनगर जो कि समर सीजन में है, ठीक है, लेकिन विंटर सीजन में इसकी राजधानी जो है वो जम्मू हो जाती है। अगर हम बात करें तो आपका इकलौता Vidhan Parishad वाला राज्य जहां सीटों की संख्या सबसे कम है तो वो है जम्मू कश्मीर। इस बात को मैं हटा रहा हूं यहां से, आप नोट कर लिए होंगे। यहां पर सीटों की संख्या है छत्तीस। Vidhan Parishad की सबसे कम सीटें किस राज्य में है तो जम्मू कश्मीर में है। कितनी है? छत्तीस है। Vidhan Parishad की सबसे कम सीटें भारत के किस राज्य में है तो जम्मू कश्मीर में। कितनी है? छत्तीस, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें सबसे ज्यादा Vidhan Parishad की सीटें कहां हैं तो यूपी की राजधानी आपको पता है लखनऊ, और यहां पर Vidhan Parishad की जो सीटें हैं वो सौ हैं। और लास्ट तेलंगाना, ये नई कॉन्स्टिट्यूएंट बनी है, यहां पर नई एमएलसी बनी है, और इसका जो है, ठीक है, इसके पे सीटों की संख्या जो है वो आपकी कह सकते हैं फोर्टी है, और यहां की राजधानी जो है तेलंगाना की वो हैदराबाद है, ठीक है मित्रों। उम्मीद करता हूं कि इतनी बातें आप सभी को समझ में आई होंगी। एक बार वीडियो को प्लेबैक करके जरूर देख लीजिएगा। आप सभी को सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। एक क्वेश्चन पूछा जाता है, क्वेश्चन के कई प्रारूप होते हैं। पूछता है कि कौन से राज्य हैं जिनमें द्विसदनीय विधायिका है, आप बता सकते हैं अगर इन सातों के कोई नाम है ऑप्शन में तो इन सातों में द्विसदनीय विधायिका है। क्योंकि Vidhan Parishad सभी राज्यों में है, लेकिन विधान सॉरी विधानसभा जो है वो सभी राज्यों में है, Vidhan Parishad केवल सात राज्यों में है। तो वो सात राज्य जो हैं उनकी विधायिका द्विसदनीय है, वहां पर द्विसदनात्मक सदन है, या कह सकते हैं उनकी विधानसभा में दो सदन हैं, ठीक है, उनके जो आप कह सकते हैं विधानमंडल में दो सदन है। तो इस तरह के इसके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। डिटेल्ड क्लासेस के लिए आप फॉलो कर सकते हैं। सुबह नौ बजे यूपीपीएससी की क्लास को लाइव सेक्शन चलता है, उसके बाद रात में आपकी कई सारी क्लासेस चलती हैं। शेड्यूल अभी इसके बाद आपका वीडियो के मेरे बाद आपको शेड्यूल देखने को मिल जाएगा, उसका स्क्रीनशॉट ले लें, नोट करके रख लें। और अगर हमारी ये प्रयास, हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो भाई लाइक करा करें, शेयर किया करें, अगर पसंद ना आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। और साथ ही साथ और उम्मीद करता हूं कि थैंक यू, आपने आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे। Thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।